हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Access Academy पर। दोस्तों, नागरिक शास्त्र या राजनीति विज्ञान के अध्यायवार प्रैक्टिस सेट के अंतर्गत आज की इस वीडियो में हम लेकर के आए हैं प्रैक्टिस सेट नंबर नौ, जिसके अंतर्गत समाजवाद के अर्थ, परिभाषा एवं विशेषताओं से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों को इंक्लूड किया गया है, जो आप सभी की आगामी परीक्षाओं जैसे TGT, PGT, LT grade, GIC प्रवक्ता, गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज, असिस्टेंट प्रोफेसर, केंद्रीय विद्यालय संगठन और नेट जेआरएफ की परीक्षाओं के लिए बहुत ही उपयोगी होने वाला है। दोस्तों, इस वीडियो में समाजवाद से बनने वाले सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को इंक्लूड किया गया है, तो आप सभी लोग वीडियो में अंत तक बने रहें और प्लीज़ वीडियो को लाइक करें जिससे हमें मोटिवेशन मिले, और दोस्तों में शेयर करें तथा चैनल को सब्सक्राइब कर लें फ्री ऑफ कॉस्ट तैयारी के लिए। तो आइए साथियों, शुरू करते हैं आज का प्रैक्टिस सेट और देख लेते हैं टॉपिक वाइज प्रैक्टिस सेट नौ में समाजवाद से जुड़े हुए सभी महत्वपूर्ण प्रश्नों को। पहला प्रश्न है, तो पहला प्रश्न है दोस्तों, समाजवाद की उत्पत्ति किस शब्द से हुई है? Option A society, option B social, option C socius और ऑप्शन डी सोसिया। राइट आंसर आपका होगा ऑप्शन नंबर सी, समाजवाद की उत्पत्ति सोसियस शब्द से हुई है। आप सभी लोग बताएं सोसियस शब्द किस भाषा से लिया गया है। अगला प्रश्न है दोस्तों, समाजवाद शब्द का प्रथमता प्रयोग किसके द्वारा किया गया है? कई बार परीक्षाओं में पूछा गया क्वेश्चन है, आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर में देख सकते हैं। Option A Robert Owen, option B Marx, option C Lenin और option D Saint Simon. Right answer आपका हो जाएगा option number A, Robert Owen के द्वारा समाजवाद शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किया गया था। अगला प्रश्न है दोस्तों, समाजवादी व्यवस्था का आधार क्या है? ऑप्शन ए एक समतावादी समाज की स्थापना, ऑप्शन बी मूलभूत आवश्यकताओं की पूर्ति करना, ऑप्शन सी सार्वजनिक स्वामित्व और ऑप्शन डी उपयुक्त सभी। राइट आंसर ऑप्शन नंबर तीन होगा, समाजवादी व्यवस्था का आधार उपयुक्त सभी हैं। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों। अगला प्रश्न है दोस्तों, समाजवादी सत्ता को गोलियों के स्थान पर मतपत्रों के द्वारा प्राप्त करने के इच्छुक हैं, यह कथन किसका है? ऑप्शन ए सेलर्स का, ऑप्शन बी इबनस्टीन का, ऑप्शन सी पेरेटो का और ऑप्शन डी ट्राटस्की का। राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी इबनस्टीन का है। अगला प्रश्न है दोस्तों, समाजवाद को जनतांत्रिक आंदोलन किसने स्वीकार किया है? ऑप्शन ए होगा आपका Laski, option B Stalin, option C option C होगा लेनिन और option D Sellars. Right answer क्या होगा? राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। अगला प्रश्न है दोस्तों, समाजवादी राज्य के कार्यों में कौन सा प्रमुख सकारात्मक कार्य नहीं है? ऑप्शन ए सांस्कृतिक कार्य, ऑप्शन बी आर्थिक कार्य, ऑप्शन सी वर्ग का खात्मा और ऑप्शन डी सामाजिक कार्य। राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर सी, समाजवादी राज्य के कार्यों में वर्ग का खात्मा जो है ये प्रमुख सकारात्मक कार्य नहीं है।
वर्ग का खात्मा मार्क्सवादी समाजवाद मानता है कि जिसे वैज्ञानिक समाजवाद के नाम से भी जाना जाता है। समाजवाद दो रूपों में विभाजित है, एक प्रारंभिक समाजवाद या स्वप्नलोकी समाजवाद कह सकते हैं और उसके समर्थकों में Thomas More, Saint Simon, Charles Fourier, Robert Owen आदि विचारक आते हैं और प्लेटो को प्रथम स्वप्नलोकी समाजवादी माना जा सकता है। ये काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। बाकी वैज्ञानिक समाजवाद या मार्क्सवादी समाजवाद के अंतर्गत आप सभी लोग जानते हैं उसमें कार्ल मार्क्स और उनके साथी एंजल्स, ये सभी लोग आते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, समाजवादी राज्य का सामाजिक कार्य क्या है? ऑप्शन ए निःशुल्क शिक्षा, ऑप्शन बी भेदभाव की समाप्ति, ऑप्शन सी सर्वहारा वर्ग की क्रांति, ऑप्शन डी उपयुक्त सभी। राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी उपयुक्त सभी समाजवादी राज्य के सामाजिक कार्य हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, आर्थिक क्षेत्र में समाजवादी समर्थक हैं, किसके समर्थक हैं? ऑप्शन ए मुक्त प्रतिद्वंद्विता के, ऑप्शन बी एकाधिकारवाद के, ऑप्शन सी उत्पादन वितरण के साधनों पर सामाजिक स्वामित्व के और ऑप्शन डी उपयुक्त सभी के। राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। आर्थिक क्षेत्र में समाजवादी जो है वो उत्पादन और वितरण के साधनों के सामाजिक स्वामित्व के समर्थक हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, किसने समाजवाद की तुलना गिरगिट से की है? Option A MacIver, option B Ramsey Muir और ऑप्शन सी वेपर और option D Sabine. Right answer आपका होगा option number B Ramsey Muir ने समाजवाद की तुलना जो है वो गिरगिट से की है और उन्होंने कहा है इस बारे में कि समाजवाद एक गिरगिट की तरह है जो वातावरण के अनुसार रंग बदल लेता है। वहीं आपको बता दें जोड ने समाजवाद के बारे में लिखा है कि समाजवाद एक ऐसी टोपी बन गई है जिसका रूप बिगड़ चुका है क्योंकि उसे हर कोई व्यक्ति पहन लेता है। ये दो इंपॉर्टेंट यहाँ पर स्टेटमेंट थे जो परीक्षाओं में बार-बार पूछे गए हैं, आप सभी को इनको ध्यान में रखना है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों। अगला प्रश्न है दोस्तों, श्रेणी समाजवाद की एक दुर्बलता यह है कि इसने ऑप्शन ए उपभोक्ताओं के हितों को अनदेखा किया है, ऑप्शन बी औद्योगिक कामगारों को राजनीतिक शक्ति देने से इनकार किया है, ऑप्शन सी क्षेत्रीय प्रतिनिधित्व को अनावश्यक रूप से सही ठहरा है, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। श्रेणी समाजवाद की एक दुर्बलता रही कि उसने उपभोक्ताओं के हितों को अनदेखा किया है। अगला प्रश्न है, ओवन का लक्ष्य क्या था? ऑप्शन ए वर्ग मुक्त समाज, ऑप्शन बी सर्वसाधारण का कल्याण और ऑप्शन सी आपका था राज्य का विनाश और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो राज्य का विनाश और वर्ग मुक्त समाज जो है वो मार्क्सवादी समाजवाद की धारणा के अंतर्गत समाहित है, जबकि ओवन आप सभी लोग जानते हैं जो स्वप्न लोकी समाजवाद या प्रारंभिक समाजवाद के समर्थकों में आते हैं और इन्होंने सबसे पहले समाजवाद शब्द का प्रयोग किया था, इसलिए इस प्रश्न का right answer option number B हो जाएगा। अगला प्रश्न है दोस्तों, लोकतांत्रिक समाजवाद में निम्नलिखित में से कौन सा तत्व नहीं है? ऑप्शन ए सामाजिक न्याय, ऑप्शन बी क्रांतिकारी परिवर्तन, ऑप्शन सी मिश्रित अर्थव्यवस्था और ऑप्शन डी कल्याणकारी राज्य।
राइट आंसर क्या होगा इसका? Right answer option number B होगा। अगला प्रश्न है दोस्तों, सारे समाज का कार्य गरीबी दूर करना व नैतिक सुधार करना है ताकि गरीबों की रक्षा हो सके, ऐसा मत किसका है? ऑप्शन ए ओवन का, ऑप्शन बी ग्रामसी का, ऑप्शन सी साइमन का और ऑप्शन डी स्टालिन का। Right answer option number C होगा। अगला प्रश्न है दोस्तों, उस समाजवादी विचार को जो उद्योग में जनतंत्र और व्यावसायिक प्रतिनिधित्व का पक्षधर है, ऑप्शन ए समूहवाद कहा जाता है, ऑप्शन बी गिल्ड समाजवाद कहा जाता है, ऑप्शन सी श्रमिक संघवाद कहा जाता है और ऑप्शन डी फेबियनवाद कहा जाता है। राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर बी होगा, उसे गिल्ड समाजवाद के नाम से जाना जाता है। अगला प्रश्न है, किस समाजवादी ने राजनीति को उत्पादन का विज्ञान कहा है? Option A Saint Simon, option B Marx, option C Lenin और option D Laski. Right answer होगा आपका option number A, Saint Simon ने राजनीति को उत्पादन का विज्ञान कहा है। अगला प्रश्न है दोस्तों, इंग्लैंड में समाजवादी विचारधारा का प्रारंभकर्ता निम्नलिखित में से किसे माना जाता है? ऑप्शन ए रॉबर्ट ओवन को, option B George Bernard Shaw को, option C sir Sidney Webb को और ऑप्शन डी आलविर ऑलिवर को। राइट आंसर होगा आपका option number A, Robert Owen को इंग्लैंड में समाजवादी विचारधारा का प्रारंभकर्ता माना जाता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, क्रमिक क्रमिकता की अनिवार्यता के सिद्धांत से संबंध व्यक्ति कौन है? ऑप्शन ए है George Bernard Shaw, option B है sir Sidney Webb, option C है रैमजे मैकडोनाल्ड और ऑप्शन डी है G T H Cole. Right answer आपका होगा option number B sir Sidney Webb. अगला प्रश्न है, विकासवादी समाजवाद नामक पुस्तक किसने लिखी है? Option A George Bernard Shaw, option B G D H Cole, option C Edward Bernstein और option D Harold Laski. Right answer आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, विकासवादी समाजवाद नामक पुस्तक जो है एडवर्ड बर्नस्टीन महोदय के द्वारा लिखी गई एक प्रमुख पुस्तक है। अगला प्रश्न है दोस्तों, श्रमिक संघवाद की जन्मभूमि कौन सा देश है? Option A Britain, option B France, option C Germany, option D रूस। राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर बी फ्रांस। अगला प्रश्न है दोस्तों, समाजवादी प्रतिपादित करते हैं कि कोई आर्थिक नियोजन नहीं हो। ऑप्शन बी कृषकों और उद्योगों द्वारा आर्थिक नियोजन हो, ऑप्शन सी व्यक्तियों द्वारा आर्थिक नियोजन हो, ऑप्शन डी राज्य के द्वारा आर्थिक नियोजन हो। Right answer option number D होगा। समाजवादी प्रतिपादित करते हैं कि जो भी नियोजन हो आर्थिक और राज्य के द्वारा हो। अगला प्रश्न है, किसने लोकतंत्र को समाजवाद से अधिक महत्वपूर्ण माना है? ऑप्शन ए बर्नस्टीन ने, ऑप्शन बी कार्ल काटस्की ने, ऑप्शन सी फर्डिनेंड लासाल ने और ऑप्शन डी रोजा लग्जमबर्ग ने। राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर बी होगा, कार्ल काटस्की ने लोकतंत्र को समाजवाद से अधिक महत्वपूर्ण माना है। अगला प्रश्न है, किसके मतानुसार समाजवाद वही सफल हो सकता है जहां प्रजातंत्र की जड़ें गहरी जमी है? Option A G D H Cole, option B H J Laski, option C Norman Thomas, option D Isaiah Berlin. Right answer आपका होगा option number B H J Laski. अगला प्रश्न है दोस्तों, वैज्ञानिक समाजवाद का संस्थापक था? Option A Marx, option B Lenin, option C Stalin और ऑप्शन डी लास्की। राइट आंसर क्या होगा आपका? ऑप्शन नंबर ए होगा। वैज्ञानिक समाजवाद का जनक कार्ल मार्क्स को माना जाता है। इनकी प्रसिद्ध पुस्तक दास कैपिटल है। और कौन सी इनकी प्रसिद्ध पुस्तकें हैं उसके बारे में आप सभी लोग हमें कमेंट करके बता सकते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, फेबियनवादियों के अनुसार राज्य क्या है? ऑप्शन ए शोषण का साधन, ऑप्शन बी एक नैतिक संस्था, ऑप्शन सी जनता की दृष्टि, ऑप्शन डी मात्र सत्तात्मक संस्था है। राइट आंसर क्या होगा? राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी जनता की दृष्टि है। अगला प्रश्न है दोस्तों, प्रजातांत्रिक समाजवाद है। ऑप्शन ए व्यक्तिवाद और उदारवाद के बीच की स्थिति, ऑप्शन बी पूंजीवाद एवं फांसीवाद के मध्य की स्थिति, ऑप्शन सी उदारवाद एवं साम्यवाद के मध्य की स्थिति और ऑप्शन डी फेबियनवाद तथा अराजकतावाद के मध्य की स्थिति। राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, प्रजातांत्रिक समाजवाद उदारवाद एवं साम्यवाद के मध्य की स्थिति है। अगला प्रश्न है, निम्न में से किसने किसने योजना को दासता का मार्ग बताया है? Option A Marx, option B Hayek, option C Keynes और option D Mahatma Gandhi. Right answer आपका ऑप्शन नंबर डी होगा, महात्मा गांधी ने योजना को दासता का मार्ग बताया है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों। अगला प्रश्न है, कौन सी विचारधारा मानती है कि श्रम नहीं बल्कि समाज मूल्य का निर्माता है? ऑप्शन ए श्रमिक संघवाद, ऑप्शन बी श्रेणी समाजवाद, ऑप्शन सी मार्क्सवादी समाजवाद और ऑप्शन डी फेबियनवाद। राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर डी होगा, फेबियनवाद मानता है कि श्रम नहीं बल्कि समाज जो है वो मूल्यों का निर्माता है। अगला प्रश्न है, समाजवाद एक ऐसे टोपे के समान है जिसका रूप बिगड़ गया क्योंकि प्रत्येक व्यक्ति उसे पहनता है, यह किसने कहा है? Option A G D H Cole, option B B Kripalani, option C Marx और option D C E M Joad ने। राइट आंसर आपका होगा ऑप्शन नंबर डी, ये स्टेटमेंट सी ई एम जोड महोदय का है। अगला प्रश्न है, विकासवादी समाजवाद का जनक कौन है? Option A Hobbes, option B Marx, option C Bernstein, option D Trotsky. Right answer आपका ऑप्शन नंबर सी होगा, विकासवादी समाजवाद का जनक बर्नस्टीन को माना जाता है। अगला प्रश्न है, समाजवाद निजी संपत्ति के विरुद्ध उत्पादन के समान वितरण की प्रक्रिया का समर्थन करता है, यह मत किसका है? Option A Nehru, option B Bradley, option C Russell और option D Burke. Right answer आपका होगा दोस्तों यहाँ पे क्वेश्चन नंबर तीस होगा, ये चार मिसप्रिंट हो गया साथियों, थर्टी है यहाँ पे, आप परेशान नहीं होना है। तो राइट आंसर इसका होगा ऑप्शन नंबर बी, ये स्टेटमेंट ब्रेडले महोदय का है। अगला प्रश्न है, विकासवादी समाजवाद का महत्वपूर्ण उद्गम स्थल कौन सा है? Option A France, option B Italy, option C Germany और option D Florence. Right answer आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, विकासवादी समाजवाद का महत्वपूर्ण उद्गम स्थल जर्मनी है।
अगला प्रश्न है दोस्तों, इवोल्यूशनरी socialism किसकी पुस्तक है? Option A Parrot, option B Bernstein, option C Cole और option D Owen. Right answer option number B होगा, यह पुस्तक बर्नस्टीन महोदय की है। साथियों, अगर अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज वीडियो को लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें। आगे की तैयारी फ्री ऑफ कॉस्ट जारी रखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें। साथियों, जितने भी प्रैक्टिस आप सेट आप सभी को सॉल्व कराए गए चैनल पे, उनकी पीडीएफ अगर आप फ्री प्राप्त करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए Telegram Channel को विजिट करें। वहां पर सारे practice series topic wise upload कर दिए गए हैं, आप सभी लोग वहां से डाउनलोड करके ऑफलाइन मोड पर भी इनकी प्रैक्टिस कर सकते हैं। और हैंड रिटन नोट्स भी चैनल पे अपलोडेड हैं, वहां से आप उन्हें डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं, जो आप सभी की बेहतर तैयारी में हेल्प करेंगे। तो अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों। अगला प्रश्न है, बर्नस्टीन कहाँ का निवासी था? ऑप्शन ए जर्मनी का, ऑप्शन बी इटली का, ऑप्शन सी रोम का और ऑप्शन डी ब्रिटेन का। राइट आंसर आपका होगा option number A, Bernstein Germany का निवासी था। अगला प्रश्न है, बर्नस्टीन ने मार्क्स के किस विचार का समर्थन नहीं किया है? ऑप्शन ए वर्ग संघर्ष का, ऑप्शन बी आर्थिक नियतवाद का, ऑप्शन सी भौतिकवादी धारणा का, ऑप्शन डी उपरोक्त सभी का। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, उपरोक्त सभी का समर्थन नहीं किया है। अगला प्रश्न है दोस्तों, ये अगले प्रश्न को डिस्कस करने से पहले आप सभी को बता दें, कार्ल मार्क्स से जुड़ी हुई है कि बहुत ही अच्छी वीडियो हम आप सभी लोगों के लिए लेकर के आ रहे हैं आने वाले एक से दो दिनों के अंदर, जिसके अंतर्गत कार्ल मार्क्स से जुड़ी हुई सारी चीजों को एक ही वीडियो में समराइज करते हुए आप सभी लोगों के लिए लेकर के आएंगे, जिसमें उसके वर्ग संघर्ष, आर्थिक नियतवाद, भौतिकवादी धारणा, सारे कॉन्सेप्ट को बिल्कुल क्लियर किया जाएगा। तो चैनल से जरूर जुड़ जाएं, अगर अभी नहीं जुड़े हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लें, क्योंकि जल्द ही कार्ल मार्क्स से जुड़ी हुई एक धमाकेदार वीडियो आपको मिलने वाली है। अगला प्रश्न है दोस्तों, निम्न में से कौन फेबियनवादी है? Option A Ruskin, option B Gramsci, option C Lenin और option D Bernstein. Right answer option number A है, रस्किन जो है फेबियनवादी विचारक हैं। अगला प्रश्न है, विकासवादी समाजवाद किससे प्रेरित है? ऑप्शन ए राष्ट्रवाद से और ऑप्शन बी अंतर्राष्ट्रवाद से, ऑप्शन सी फांसीवाद से और ऑप्शन डी उपयुक्त सभी से। राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ये राष्ट्रवाद से प्रेरित है। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन दल में विश्वास नहीं रखता है? ऑप्शन ए श्रेणी समाजवाद, ऑप्शन बी श्रमिक संघवाद, ऑप्शन सी मार्क्सवादी समाजवाद और ऑप्शन डी संशोधनवादी। राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, श्रमिक संघवादी जो है वो दल में विश्वास नहीं रखते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, अगला प्रश्न है, सौ फूलों के को खिलने दो, यह किसका मूल मंत्र है? ऑप्शन ए फेबियनवाद का, ऑप्शन बी साम्यवाद का, ऑप्शन सी माओवादी साम्यवाद का, ऑप्शन डी लेनिनवाद का। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, ये माओवादी साम्यवाद का स्टेटमेंट है कि सौ फूलों को खिलने दो। अगला प्रश्न है दोस्तों, संशोधनवादी समाजवादी क्या चाहते हैं? ऑप्शन ए वर्ग संघर्ष, ऑप्शन बी पूंजीवादी व्यवस्था में शांतिपूर्ण परिवर्तन, ऑप्शन सी क्रांति और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। आप सभी लोग राइट आंसर कमेंट करें फटाफट, क्या होगा इसका राइट आंसर।
फटाफट कमेंट करें साथियों, इस प्रश्न का राइट आंसर क्या बनने वाला है। तो इस प्रश्न का जो राइट आंसर बनेगा वो बनेगा आपका ऑप्शन नंबर बी। संशोधनवादी समाजवादी चाहते थे कि जो पूंजीवादी व्यवस्था है उसमें पूरी शांतिपूर्ण तरीके से परिवर्तन हो जाए। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो जिसके अंतर्गत हमने उदार, ए, सॉरी, समाजवाद से जुड़े हुए महत्वपूर्ण प्रश्नों को आप सभी के साथ डिस्कस किया है, जो आप सभी की आगामी परीक्षाओं की दृष्टि से काफ़ी महत्वपूर्ण और हेल्पफुल रहने वाली हैं। उम्मीद करते हैं समाजवाद का जो फर्स्ट पोर्शन था, जहां से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जितने बन सकते थे उन सभी को इंक्लूड कर लिया गया था इस वीडियो में, और आप सभी के एग्जाम में काफ़ी हेल्पफुल साबित होंगे। अगली वीडियो में हम लेकर के आ रहे हैं आप सभी लोगों के लिए कार्ल मार्क्स के मार्क्सवाद से जुड़े हुए या वैज्ञानिक समाजवाद से जुड़े हुए महत्वपूर्ण प्रश्नों का एक धमाकेदार वीडियो। उस वीडियो को जरूर देखिएगा क्योंकि वहां से क्वेश्चन ढेर सारे बनते हैं परीक्षाओं में। तो उम्मीद करते हैं कि इस वीडियो को आप सभी लोग लाइक करेंगे, दोस्तों में शेयर करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाएंगे आगे की वीडियो की लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए। तो साथियों इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए आप सभी साथियों का तहे दिल से शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए सभी साथियों को जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।